So hello friends, welcome back to my channel Trader Shifu. तो आज के दिन में अपन का ये सेकंड video है। इसका फर्स्ट video मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, जिसमें मैंने आपको एक शॉर्ट शॉर्ट स्ट्रेटजी के बारे में बताया है। देन उसमें एक दो बातें ही बताई है कि आपको उसमें मार्टिंगल का यूज़ करना है। ये बात मैंने ऑलरेडी उसके जो पार्ट वन है उसमें बता दिया था। सो वो बेसिकली पार्ट टू था, जिसमें मैंने आपको वो स्ट्रेटजी रिलेटेड जो डाउट है वो सारे क्लियर कर दिए हैं। सो जो बिगिनर ट्रेडर है उसको जाके एक बार ज़रूर देख सकता है। देन इस video में अपन करेंगे Candle reading और Wick reading. इसकी मुझको बहुत डिमांड लगी, क्योंकि जो comment बॉक्स में एक से दो बंदे डेली comment कर रहे हैं कि ब्रदर एक Candle reading और Wick reading की वीडियोस को अपलोड करो। सो आज अपन वही करने वाले हैं और मैं यहाँ पे ट्राई करूँगा कि विक को भी आपको प्रॉपर एक्सप्लेन करूँ, क्योंकि विक भी मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग साइन होती है, क्योंकि ये भी अपन को बताती है कि जो हाई पॉइंट था और लो पॉइंट था वो कहाँ तक था, मतलब वहाँ से बायर और सेलर मार्केट में एंटर करना शुरू किए। सो इस कैंडल के बाद में अपन एक सक्सेसफुल अप साइड की ट्रेड प्लेस कर सकते हैं। सो अब देखते हैं कि जो इसका ओवरऑल फॉर्मेशन हो रहा है वो कैसे हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने अमाउंट को हाइड कर दिया है, क्योंकि मैं जब सीरीज़ करता हूँ तभी video को जो अमाउंट है उसको यहाँ पे शो करता हूँ, जिससे कि आप सीख सको। क्योंकि यहाँ पे मुझको अपना मनी नहीं दिखाना है, मुझको बस ये कंसिडर करना है कि आप मार्केट से कैसे पैसा बना सकते हो। सो यहाँ पे मैंने दो ट्रेड सक्सेसफुली ट्रेड प्लेस की है, क्योंकि यहाँ पे जो मुझको एक्यूरेसी लगी वो वो यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा लगी। यहाँ पे बेसिकली एक स्टेक मार्केट तो है, लेकिन अगर आप देखोगे तो मार्केट यहाँ पे किसी भी स्टेक मार्केट और सपोर्ट रेजिस्टेंस को किसी को भी फॉलो नहीं कर रहा है। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे एक सपोर्ट था, लेकिन यहाँ पे ब्रेकआउट दे दिया, देन यहाँ पे रिवर्सल आ गया। सो यहाँ पे मार्केट किसी भी सपोर्ट को फॉलो नहीं कर रहा है। यहाँ पे एक सपोर्ट था, मार्केट यहाँ पे आया, सक्सेसफुली रेजिस्टेंस मतलब जो ब्रेकआउट है उसको दिया, देन एक सेलर की कैंडल बनाई। सो मार्केट का ओवरऑल टारगेट इस पॉइंट पे सपोर्ट लेने का था, लेकिन मार्केट यहीं से ऊपर चला गया। सो मार्केट कोई भी वेक ऑफ द लेवल को फॉलो नहीं कर रहा है। सो इसलिए अपन ने सिर्फ कैंडल को ही रीड किया। सो अपन कैंडल को अगर रीड करें तो यहाँ पे जो ये पैटर्न बना है इसके अकॉर्डिंग मार्केट को एक अप साइड की रैली दिखानी चाहिए। देन इस कैंडल में एक बाइंग का प्रेशर आया है, दैट्स वाई इसको देखते हुए अपन ने एक सक्सेसफुली बाइंग के साइड में ट्रेड प्लेस की थी और दो ट्रेड प्लेस की थी, क्योंकि ये एक शॉर्ट शॉर्ट ग्रीन की ही कैंडल बनेगी, चाहे मार्केट में कितने भी सेलर्स एंटर करना शुरू करें, लेकिन ये एक अपने अकॉर्डिंग ही बनेगी। सो अपने दोनों ट्रेड विन हो चुके हैं। यहाँ पे नेटवर्क का थोड़ा प्रॉब्लम है। देन यहाँ पे जो बिगिनर ट्रेडर है उनको भी एक बात का ध्यान रखना है, जो जो यहाँ पे टाइमिंग है उसको यहाँ पे स्विच करके रखना है। मतलब यहाँ पे आपको जो क्लॉक की टाइमिंग होती है उसके अकॉर्डिंग चलना है। जैसे यहाँ पे अपन वन मिनट की ट्रेड प्लेस करते हैं तो हाई चांसेस होते हैं कि एक से दो सेकंड में भी आपका लॉस लग सकता है। सो यहाँ पे टाइम को स्विच करना है, देन जो एग्जैक्ट टाइमिंग है क्लॉक की उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ट्रेड प्लेस करना है।
सो अपन ने यहाँ पे फर्स्ट ट्रेड विन की विन कर लिया है, मतलब जो दो ट्रेड अपन ने प्लेस की वो सक्सेसफुली अपन विन कर चुके हैं, क्योंकि जो अपनी स्ट्रेटजी थी वो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट वर्क कर चुकी थी। सो अगर ये इस ग्रीन का ब्रेकआउट देगी, तो यहाँ पे जो लेवल है इसका अगर ये ब्रेकआउट देगी तो अपन कंटिन्यूस के साइड में जाएंगे। लेकिन यहाँ पे कलर पैटर्न का भी फॉर्मेशन हो रहा है, दैट्स वाई यहाँ पे अपन श्योर नहीं है, लेकिन इस पर एक बाइंग मतलब जो सेलिंग का प्रेशर है वो यहाँ पे शो कर रहा है। सो ये अपनी एक स्ट्रेटेजी थी जो मैंने अपने फर्स्ट वीडियो में बता रखा है, वो आज ही मैंने नाइन ए एम पे अपलोड किया है, उसको आप जाके देख लेना, उसमें मैंने डाउट्स क्लियर किए हैं। सो उसमें अपनी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग एक स्टेक एरिया में ब्रेकआउट पे अपन को कंटिन्यूस के साइड में जाना था, लेकिन अगर मार्केट में कलर पैटर्न बने तो पहले उसको रेस्पेक्ट देना है। सो यहाँ पे एक कलर पैटर्न बना है, दैट्स वाई यहाँ पे एक ग्रीन की कैंडल आ सकती है, तो अपन उसको रेस्पेक्ट देने के लिए यहाँ पे वेट करेंगे। अगर ये ग्रीन बनेगी तो अपन सक्सेसफुल रेड के लिए जाएंगे, लेकिन अगर ये इस लेवल का ब्रेकआउट करके फिर से मार्केट में एंटर कर जाता है तो अपन को यहाँ पे चांस है कि मार्केट फिर से यहाँ पे कलर पैटर्न का फॉर्मेशन स्टार्ट कर सकता है। सो अब देखते हैं कि जो ओवरऑल रिजल्ट है वो क्या होता है। सो अगर ये अगर इसके 50% से भी अगर क्लोजिंग देगी तो भी अपन एक रिवर्सल के लिए जा सकते हैं, क्योंकि एक स्ट्रॉन्ग कैंडल है, क्योंकि मार्केट में बाहर से इसको ऊपर लेके गए तो भी ये सेलर्स यहाँ पे मार्केट में वापस नीचे लेके आए। सो अब देखते हैं कि जो इसका ओवरऑल फॉर्मेशन है वो कैसे हो रहा है। सो यहाँ पे अपन ने एक सक्सेसफुल ट्रेड प्लेस कर दिया है अपनी स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग और मार्केट बिहेवियर के अकॉर्डिंग। सो उसमें मैंने एक तो बात क्लियर नहीं की थी उस स्ट्रेटेजी वाले वीडियो में, वो बातें सब मैं यहाँ पे क्लियर कर रहा हूँ, क्योंकि उसमें जो मुझको लाइव ट्रेड करने की मतलब जगह ही नहीं मिली। मतलब जब मैंने मार्केट को फाइंड किया तो मतलब लाइव ट्रेड में मुझको कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी नहीं मिली जहाँ पे मैं ट्रेड प्लेस कर सकूँ, लेकिन यहाँ पे मुझको प्रॉपर अपॉर्चुनिटी फाइंड हो रही है, दैट्स वाई मैं यहाँ पे आपको इस वीडियो में उस स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग ट्रेड प्लेस करके दिखा रहा हूँ। सो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसने इसका सक्सेसफुली ब्रेकआउट किया है, देन यहाँ पे कलर पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ, इसलिए अपन ने यहाँ पे ट्रेड प्लेस नहीं की। देन यहाँ पे ये मार्केट में फिर से एंटर कर तो चुकी है, लेकिन मैंने यहाँ पे बोला था कि इसके 50% ऑफ द लेवल से भी अगर ये रिजेक्शन लेगी तो अपन एक सक्सेसफुली डाउन के साइड में जाएंगे। सो यहाँ पे इसने 50% ऑफ द लेवल से रेजिस्टेंस लिया तो है, लेकिन फिर भी यहाँ पे अगर ग्रीन बनेगी तो अपन सक्सेसफुली दो ट्रेड डाउन साइड में प्लेस करेंगे, क्योंकि अपन को उस स्ट्रेटजी में मार्टिंगल का यूज़ तो करना था। और अगर आप यहाँ पे अब मार्केट में देखोगे तो दो रेड देन दो ग्रीन, तो यहाँ पे हाई चांसेस है कि एक और रेड बन सकती है। और आप अगर इस कैंडल को देखोगे तो ये एक एरर कैंडल की तरह कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि अगर आप मार्केट में देखोगे तो इस पॉइंट से एक सब मतलब रेजिस्टेंस लिया, देन इस कैंडल में सेलर और बायर्स दोनों एग्जैक्ट थे, मतलब इस कैंडल को एक इनडिसीजन कैंडल बना के जो अपना प्रॉफिट होना चाहिए था वो मार्केट ने यहाँ पे अपना लॉस करवा दिया। सो यहाँ पे एक सक्सेसफुली रेड की ही कैंडल बनेगी। सो मार्केट में एरर कैंडल भी आ सकते हैं, दैट्स वाई इसमें आपको मार्टिंगल का यूज़ करना है। लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है, कलर पैटर्न को रेस्पेक्ट पहले देना है, इस स्ट्रेटेजी को रेस्पेक्ट ज़्यादा नहीं देना है, पहले कलर पैटर्न देन स्ट्रेटेजी।
सो, इसके लिए मैंने उस वीडियो में ऑलरेडी बोल तो रखा है कि आपको ये सेकंड वीडियो को देखना है, जिससे कि आप लाइव मार्केट में ट्रेड में प्लेस करूँ, जिससे कि जो और भी डाउट है वो उनको क्लियर कर सकूँ, क्योंकि कुछ बातें लाइव मार्केट में ही ट्रेड प्लेस करते वक्त पता चलती है। क्योंकि मेरे यहाँ पे कोई स्क्रिप्ट तो है नहीं जिससे कि मैं आपको डायरेक्ट बता दूँ, इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि जो मैं लाइव ट्रेड प्लेस करूँ उनको भी आप ज़रूर देखो, जिससे कि आपके जो सारे डाउट्स हैं वो क्लियर कर सकूँ। देन फिर भी अगर आपके कोई डाउट रहते हैं तो Telegram पे मैसेज कर देना। देन अगर किसी को पर्सनल मेंबरशिप चाहिए जिससे कि मैं उनके डाउट्स क्लियर करूं, अगर एक से दो डाउट पूछोगे तो मैं फ्री में ही कर दूंगा, लेकिन फिर भी अगर आप मुझसे पर्सनल मेंबरशिप लेके वन मंथ तक फ्री में डाउट या Candle reading की वीडियो चाहते हो, जिसमें मैं आपके सारे डाउट्स भी क्लियर करूं और मार्केट में आपको न्यू स्ट्रेटजी बताऊं, देन मनी मैनेजमेंट, तो उन सब के लिए आप मुझको पर्सनली मैसेज कर सकते हो Telegram पे। मैं जो भी चार्जेस होंगे वो आपको बता दूंगा। सो, यहाँ पे अपन अपनी लास्ट ट्रेड प्लेस करेंगे, देन अपन मार्केट से आउट हो जाएंगे, क्योंकि अपन का जो टारगेट है वो यहाँ पे ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। लेकिन यहाँ पे अपन एक और ट्रेड प्लेस करेंगे तो यहाँ पे अपन को एक सक्सेसफुल ट्रेड मिल सकती है। First of all V pattern का फॉर्मेशन, और अगर आपको मेंबरशिप नहीं लेनी है तो आप मत लो, यहाँ से फ्री में सीखो। देन मैं फ्यूचर में एक मार्च से एक सीरीज़ स्टार्ट करने वाला हूँ जिसमें मैं pure price action based strategy को मार्केट में लेके आऊँगा, और वो एकदम एडवांस लेवल की होगी, जो आप अगर सीख गए तो आप मंथ के ईजीली जो भी आपका टारगेट है उसको ईजीली अचीव कर पाओगे, और जो बिगिनर है उसको भी वो ईजीली मार्केट में फाइंड करके प्रॉफिट जनरेट कर पाएगा। लेकिन उसके लिए आपको टाइम देना पड़ेगा मार्केट को, क्योंकि वो स्ट्रेटजी प्राइस एक्शन बेस्ड है तो उसमें टाइम भी लगेगा। सो अब अपन यहाँ पे ट्रेड प्लेस करने की कोशिश करते हैं। सो यहाँ पे अगर ये रेड बनी तो अपने लिए एक शॉर्ट शॉर्ट विनिंग ट्रेड हो सकती है। So three two then one. So ये एक शॉर्ट शॉर्ट विनिंग ट्रेड होके रहेगी। अब यहाँ पे रेड भी बन सकती है, लेकिन यहाँ पे ऑलरेडी रेड बन चुकी है। सो यहाँ पे ये एक शॉर्ट शॉर्ट विनिंग कैंडल बननी चाहिए। अब यहाँ पे अपन मैं सिनेरियो एक्सप्लेन करूँ तो यहाँ पे देखोगे दो रेड तो दो ग्रीन, देन फिर से दो रेड तो यहाँ पे दो ग्रीन आनी चाहिए थी, लेकिन एक एरर कैंडल भी आ चुकी है। सो अपन का यहाँ पे अगर लॉस लगता है तो अपन यहाँ पे ट्रेड मार्टिंगल का यूज़ करते हैं। सो अपन ने यहाँ पे ट्रेड प्लेस नहीं की तो अपन डायरेक्ट यहाँ पे ही ट्रेड प्लेस कर चुके हैं। दैट्स वाई यहाँ पे अपन की जो विनिंग के रेशो है वो यहाँ पे बढ़ चुका है। देन सेकेंड सिनेरियो की बात करें तो यहाँ पे एक सपोर्ट का लेवल है जहाँ से मार्केट ने दो बार विक से क्लोजिंग दिया है, मतलब यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है। दैट्स वाई यहाँ पे एक सक्सेसफुल बाइंग की कैंडल बननी चाहिए। सो अगर इसने इसका ब्रेकआउट दिया तो अपन यहाँ पे सक्सेसफुली दो ट्रेड डाउन डायरेक्शन में प्लेस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो ये कैंडल बनी है वो यहाँ पे इनडिसीजन कैंडल बनी है। सो यहाँ पे मार्केट डाउन डायरेक्शन की रैली भी दिखा सकता है।
सो यहाँ पे अपन ये थोड़ी नीचे आएगी। सो यहाँ पे पहले मैंने रेड का ही सोचा था, क्योंकि मैंने आपको बोला था कि जो इस लेवल का ब्रेकआउट है, इस लेवल का अगर ब्रेकआउट देगी तो अपन डाउन के साइड में जाएंगे, ये बात मैंने आपको बोली। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये जो कैंडल बनी है ये एक बिग रेड कैंडल बनी है, मतलब जो सेलर्स थे वो यहाँ पे एग्जॉस्ट हो चुके हैं। एक सपोज़ करो कि अगर मार्केट में ब्रेकआउट आया है, देन जो सेलर है वो यहाँ पे ऑलरेडी ट्रेड्स को विन कर चुके हैं, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंग बहुत सारे ट्रेडर्स ने अप के नहीं मतलब डाउन की ही ट्रेड सोची होगी। देन यहाँ पे सक्सेसफुली रेड कैंडल बन चुकी है, तो यहाँ पे जो भी सेलर थे वो इस कैंडल में आ चुके हैं जिनका सबका प्रॉफिट हो चुका है। सो अब अगर वो स्क्वायर ऑफ करेंगे तो अपनी पोजीशन के लिए उनको बाइंग की ट्रेड प्लेस करनी होगी। देन यहाँ पे एक बाइंग की कैंडल बनेगी, भले छोटी भी बने तो भी अपना जो ट्रेड है वो यहाँ पे अपन ने सेफ्टी मार्जिन के अकॉर्डिंग प्लेस किया है, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ी और नीचे कैंडल आने का बोला था, जिससे कि अपनी जो ट्रेड है वो यहाँ पे प्रॉपर विन हो सके। सो अपनी ये ट्रेड विन हो चुकी है। अगर आपने देखा होगा तो अपन ने सेफ्टी मार्जिन को मैंने इसीलिए यूज़ किया था जिससे कि अपनी जो ट्रेड की एग्जैक्ट टाइमिंग है वो यहाँ पे बढ़ सके। इसीलिए मैं आपको बोलता हूँ कि जो यहाँ पे अगर आप ट्रेड प्लेस करोगे तो यहाँ पे एग्जैक्ट टाइमिंग को रखो, किसी भी मतलब 1 मिनट की टाइमिंग को मत रखो। यहाँ पे एग्जैक्ट क्लॉक की जैसे टाइमिंग होती है, घड़ी की जैसे टाइमिंग होती है, वैसे यहाँ पे टाइमिंग को प्लेस करके रखो। देन यहाँ पे ये एक शॉर्ट शॉर्ट ग्रीन कैंडल बनेगी, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पे सक्सेसफुल आप देखोगे तो ये अपनी ये ट्रेड एक सक्सेसफुल विन ट्रेड थी, लेकिन मार्केट इस टाइम पे ट्रैप कर रहा है। क्योंकि मैं ये वीडियो अगर आपको बताऊं तो मैं ये वीडियो 11 बजे शूट कर रहा हूँ। देन मार्केट में एक परफेक्ट टाइमिंग भी होता है जहाँ पे मार्केट में वॉलेटिलिटी होती है वो ज़्यादा होती है, जिससे कि आपको जो ट्रेड करने का जो पॉसिबिलिटी होती है वो ज़्यादा होती है। और बिगिनर अगर उस समय ट्रेड करेंगे तो सभी मार्केट में उस समय ट्रेड कर रहे हैं, जिससे कि मार्केट एरर कैंडल कम से कम देता है। सो यहाँ पे अपनी ये ट्रेड विन हो सकती थी, लेकिन मार्केट ने यहाँ पे एक एरर कैंडल दी है, फिर भी अब मैंने इसीलिए यहाँ पे सेफ्टी मार्जिन को अप्लाई किया था। सो आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। सो एक बात को आप ध्यान रखना है कि पहले वाली वीडियो को जाके ज़रूर देखना है, जिससे कि आपके जो सारे डाउट्स हैं वो क्लियर हो सकें। So okay friends, thanks for watching.